Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आप सभी कैसे हैं? आई होप आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो मेरी यहाँ शाम की दिया बाती हो गई है। इसके बाद मैं आ गई हूँ किचन में। तो किचन में मैंने बनने रख दी है चाय। तो शाम को अब ठंडा मौसम होने लगा तो चाय बननी ज़रूरी हो जाती है और अच्छा भी लगता है। थोड़ा सा गला वगैरह ख़राब, अभी मौसम चेंज हो रहा है तो गले वगैरह तो ख़राब चल ही रही है। मेरा भी हो गया तो उसी वजह से फिर हम शाम को ज़रूरी मैं चाय बना लेती हूँ। तो ये गैस पे मैंने दूध रख दिया गरम करने रिशु के लिए और दूसरे पे मैं चाय बना लेती हूँ। तो दोनों लोग साथ साथ में, क्योंकि बच्चे को भी ना साथ में देना बहुत ज़रूरी हो जाता है। फिर यहाँ मैं चाय पीने के बाद आ गई तो मैं यहाँ छोले बॉईल करने रख रही हूँ, क्योंकि छोले मैंने सुबह के टाइम भिगो रखे थे तो वो क्योंकि हस्बैंड ने बोला था कि छोले भटूरे बना लो तो इस वजह से मैंने सुबह भिगो दिए थे। तो मैंने यहाँ पा, उसमें चाय पत्ती, नमक डाल दिया और फिर मैं यहाँ चाय की पत्ती की पोटली बना रही हूँ, क्योंकि इससे ना कलर अच्छा आ जाता है छोलों में। कलर भी अच्छा आता है और थोड़ा सा टेस्ट भी चेंज हो जाता है। तो इसी वजह से मैं डाल देती हूँ, क्योंकि मैं पहले छोले बनाती थी तो मेरे हस्बैंड को बिल्कुल छोले मेरे पसंद नहीं आते थे, क्योंकि मैं क्या करती थी कि चाय पत्ती मैं नहीं डालती थी और उससे ही कलर भी नहीं आता था। तो बोला करते थे कि बाहर जैसे मिलते हैं उस टाइप से नहीं बना पाते हो। फिर मैंने एक बार सोचा, मैंने चलो इस तरह से चाय पत्ती डाल के ज़्यादातर लोग बनाते हैं तो उस तरह से बना के देखूँ। तो तभी से मैं बनाने लगी, बहुत अच्छे से बन गए थे और टेस्ट भी आ गया था। तब से मैं चाय पत्ती डालने लगी। इसके बाद मेरी चाय बन गई। तो छोले मैंने उबलने रख दिए और उसके बाद चाय भी मैं ले आई और इसी डिब्बे में मैं रखती हूँ नमकीन, क्योंकि इसमें खाना वो उतनी खा लेते हैं और बाद बाकी की लगा के उसमें ढक्कन रख देते हैं। तो तो बची हुई नमकीन उसमें डिब्बे में भी वापस नहीं पलटनी पड़ती है, क्योंकि फिर ये लगता है कि कोई बाहर ही आ जाए तो फिर जूठा सा हो जाता है, तो इस वजह से मैं वापस नहीं पलटती हूँ नमकीन और अलग ही मैं निकाल के और उसी में रखी रहने देती हूँ। इसके बाद मैंने आलू छील लिए। आलू छीलने के बाद मैं इसे बॉईल कर लेती हूँ, क्योंकि तो अभी छील के रख देती हूँ, क्योंकि फिर बाद में ज़्यादा झंझट नहीं रहता है छीलने का, तो मैं कट करके छील देती हूँ जब मुझे थोड़े से आलू बॉईल करने हों। तो इसी तरह के मैं छील के कट कर लेती हूँ और रख देती हूँ। और यहाँ जल्दी भी बॉईल हो जाते हैं इस तरह से करने पर। फिर मैंने छोले देखे तो छोले भी मेरे भी हो गए थे बॉयल। और फिर मैं मसाला भी तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ मैंने लहसुन प्याज का पेस्ट बना लेती हूँ। उसके बाद टमाटर भी रखे हुए हैं तो टमाटर का भी मैं बना लूँगी।
तो ये थोड़े से ना छोले वगैरह बनाओ तो इसमें मसाले थोड़े ज़्यादा हो जाते हैं तो इसी वजह से और फिर अच्छे से बारीक पेस्ट बना हो तो उतना ही अच्छा टेस्ट भी आता है। तो इसी वजह से वैसे तो मोटे भी जैसे चॉप कर लो, चॉप किया चिली कटर में डाल के कर लो, उससे भी अच्छे से हो जाते हैं। लेकिन मैं इसी से कर लेती हूँ क्योंकि इससे ना ग्रेवी अच्छी बन जाती है। तो इस वजह से मैं मिक्सी में ही मसाला बना लेती हूँ। फिर मैंने ऑयल डाल दिया कढ़ाई में और मैं बनाने लगी छोले। तो यहाँ पे मैंने खड़े मसाले कुछ ले लिए हैं। तो खड़े मसाले में अभी डाल देती हूँ मैं जीरा। और जीरा डालने के बाद तेज़पत्ता है और थोड़ी सी काली मिर्च थी, लौंगे मैंने डाली नहीं है। और उसके बाद मैं तेज़पात भी डाल दूँगी क्योंकि फिर ये जल से जाते हैं तो उसकी वजह से मैं थोड़ा बाद में ही डालती हूँ। फिर मैंने यहाँ पेस्ट भी डाल दिया जो लहसुन प्याज का है और अदरक नहीं थी तो अदरक मैंने नहीं डाली, लहसुन प्याज का ही पेस्ट है। इसके बाद में इसमें जब थोड़ा सा ब्राउन हो गया प्याज, लहसुन तो इसके बाद मैं मसाले इसमें ऐड कर देती हूँ, हल्दी, मिर्ची, गरम मसाला, नमक, धनिया पाउडर और ये मैं मसाले ऐड करती हूँ और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के, ज़्यादा पानी नहीं डाला क्योंकि ज़्यादा पानी डालेंगे तो फिर जलता रहेगा टाइम भी लगेगा तो इसी वजह से मैंने थोड़ा सा डाला और थोड़ा सा भुन गया मसाला, उसके बाद मैंने यहाँ टमाटर प्यूरी भी डाल दी। टमाटर प्यूरी डालने के बाद इसमें मैं डाल देती हूँ छोले मसाला। तो छोले मसाला मैं अभी साथ में ही डाल रही हूँ, वैसे मैं बाद में डालती हूँ क्योंकि भूल जाती तो इस वजह से मैंने सोचा कि चलो अभी डाल देती हूँ। तो मैंने इसमें डाल दिया, फिर मैंने पानी मिक्स किया और इसे मैं रख देती हूँ बनने ढक के। और फिर मैं यहाँ बनाने लगी भटूरे। तो भटूरे का आटा मैं लगाने के लिए ले लिया, मैदा लिया और थोड़ी सी सूजी ली और देखिए बहुत अच्छे भटूरे फूले फूले बनेंगे। एक नई ट्रिक के साथ मैं बन, बता रही हूँ आपको और यहाँ मैंने खाने वाला सोडा डाल दिया है क्योंकि इससे भटूरे बहुत अच्छे से फूल जाते हैं और इनको अच्छे से मिक्स करूँगी और ज़्यादा नहीं डालनी है सूजी थोड़ी सी एक दो चम्मच डालनी है, ज़्यादा नहीं कर रहे हैं क्योंकि इससे ना क्रिस्पीपन आ जाता है। उसके बाद मैं आलू डाल रही हूँ क्योंकि आप लोग सोच रहे होंगे कि आलू भटूरों में कब से पड़ता है, दही पड़ता है। हाँ जी, ऐसा होता है, दही पड़ता है, लेकिन मैं इसमें आलू मिक्स करती हूँ। क्यों आलू मिक्स करती हूँ? इस वजह से क्योंकि अगर भटूरे का आटा लगाते टाइम आलू मिक्स कर लो तो फिर ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं और आप एक दो घंटे रख के भी खा सकते हैं, कितनी भी देर बाद खाओ तो कोई ये नहीं कि हाँ भटूरे तुरंत ही सेकने हैं। मैं भी पता है पहले दही डाल के ही बनाती थी, लेकिन वो बहुत ज़्यादा अगर तुरंत सेकते जाओ तुरंत खा लो तब तो ठीक है, अगर लास्ट में खाना को रह गए, जैसे सभी लोगों को खिला के मैंने सेक के रख के और खाने बैठी तो वो खपते भी नहीं थे तो इस टाइप से बनते हैं। और इस तरह से आलू मिक्स करके भटूरे बनाने में ना बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगेंगे, क्रिस्पी भी होंगे और थोड़ी बहुत देर में भी अगर खाओगे ना तो भी बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, क्योंकि मैंने एक बार ससुराल में बनाए थे तो मेरे यहाँ कोई भी भटूरे, जैसे मेरे जेठ जी हैं तो वो बिल्कुल भटूरे नहीं खाते थे। ये कहते थे कि इतने ज़्यादा मैदे की वजह से खिंचते हैं तो मुझे अच्छे नहीं लगते हैं। लेकिन मैंने अपने ससुराल में बनाए तब से वो भटूरे बहुत ज़्यादा उन्हें अच्छे लगने लगे और बोल रहे बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं इस तरह से भटूरे बनाने में। और मुझे भी अच्छे लगते हैं क्योंकि जब ज़्यादा लोग होते हैं तो आराम से थोड़ा बहुत लेट हो ही जाते हैं खाने में। तो इस तरह से आराम बहुत अच्छे से खाने में आ जाएँगे और टेस्टी भी लगेंगे। तो यही है एक नई ट्रिक, आलू मिक्स कर दो और फिर कितने टाइम भी बाद खाओ। और इस तरह से एक बार आप ट्राई ज़रूर करके देखना। तो मैंने यहाँ भटूरे सेक लिए, फूले फूले देखिए भटूरे, और उसके बाद मैं लगा देती हूँ खाना हस्बैंड के लिए। तो यह मैंने छोले कर लिए और अचार मेरा मिक्स अचार ख़त्म हो गया था तो मैंने आम का अचार रख लिया। और यहाँ फ्राई की हुई मिर्च है और ये ये चीज़ें मैंने हस्बैंड को दिया ही मैं खाना। उसके बाद मैं दोबारा से सेकने लगी आके, तो क्योंकि रिशु सो जाता है ना तो इसकी वजह से मैं जल्दी खाना दे देती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये है दूसरे दिन की वीडियो और यहाँ मैं कर रही हूँ ले आई कपड़े और आज इतने ज़्यादा कपड़े हो गए थे कि देखने में भी हिम्मत नहीं पड़ रही थी इनको फोल्ड करने की। तो मैं सोचा कि चलो कर लेती हूँ, अगर करूँगी नहीं इतने कपड़े धुल के। और ये दो तीन दिन के कपड़े कैसे हो गई क्योंकि मेरे यहाँ लगातार बारिश हो रही है तो इसकी वजह से सूख नहीं पा रही। मैं नहीं डाल रही हूँ, फ़ैन में भी डाल रही हूँ, उसके बाद थोड़ी देर धूप भी दिखा रही हूँ क्योंकि धूप ज़्यादा आती नहीं मेरी बालकनी में और उसके बाद बाद भी ना बारिश भी हो रही है। तो फिर धूप तो बिल्कुल ही नहीं आ रही है, जितनी आती थी वो भी बंद हो गई है। तो यहाँ बहुत सारे एक साथ कपड़े हो गए इकट्ठा। मैं यहाँ कर लेती हूँ धीरे धीरे फोल्ड और इस तरह से कपड़े हो जाए ना तो धुलने में नहीं पता चलेंगे, लेकिन जब उनको फोल्ड करने बैठो तो बहुत ज़्यादा हेडेक होता है। ये लगेगा कि इतने ज़्यादा कपड़े कैसे फोल्ड करूँ। और मेरी आदत है कि थोड़े से अच्छे से फोल्ड करके रख दो तो वो ये लगे कि हाँ प्रेस ज़्यादा जैसे घर के कपड़ों में प्रेस की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर जल्दी जल्दी में फोल्ड करके रख दोगे तो उन्हें ये लगेगा कि हाँ थोड़ी प्रेस कर दूँ तो अच्छी रहेगी। उसके बाद मेरा आ गया कोरियर और यहाँ मैंने मंगाई है कारपेट। तो मैंने यहाँ कारपेट मंगाई है और ये कारपेट मैंने फ़्लिपकार्ट से ऑर्डर की थी।
और इसे देख के सच बताऊँ, इतना ज़्यादा मन खुश हो गया क्योंकि बहुत अच्छी क्वालिटी में कारपेट थी और बहुत ज़्यादा मोटी भी थी, जैसे कि हल्की भी कुछ कारपेट आती हैं जब ऑर्डर करते हैं, क्योंकि उसमें दिखा तो अच्छी देते हैं और फिर कैसी क्वालिटी हो, क्या हो तो वो चीज़ें नहीं पता होती हैं। तो मैंने इसे फ़्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। उसके बाद मैं दोबारा से फिर आ गई और जो कपड़े बचे हुए थे कुछ तो मैंने फोल्ड कर दिए क्योंकि इतने सारे कपड़े थे तो पूरे तो वीडियो में नहीं दिखा सकते थे तो मैंने कुछ फोल्ड भी कर दिए। और यहाँ रिसू के कपड़े रह गए तो इन पर मैं लगा देती हूँ प्रेस, जो न्यू कपड़े हैं, यूनिफॉर्म है तो उन पर प्रेस करके रख देती हूँ। तो इसी तरह से हो जाता है। अपने कपड़ों की इतनी ज़्यादा चिंता नहीं होती है जितनी हस्बैंड और बच्चों की होती है। तो मैं अभी रिसू के कर रही हूँ प्रेस तो मैं सोच
और छोटे छोटे कपड़े कितनी जल्दी प्रेस हो जाते हैं और बहुत अच्छे लगते हैं प्रेस करने में अभी, क्योंकि ज़्यादा जगह भी नहीं घेरते हैं और थोड़ी सी जगह में प्रेस भी हो जाते हैं। तो मुझे इसके कपड़े प्रेस करने में बहुत अच्छा लगता है। अब तो मैं इसके डेली वाले कपड़े प्रेस नहीं करती, जब ये छोटा था तो मैं इसके डेली के भी कपड़े प्रेस करके रखती थी।
तो यहाँ मैं इसके कपड़े प्रेस कर देती हूँ और रिसू अभी बैठा है बिजी अपने मोबाइल में, क्योंकि इसका क्या हो जाता है, ये सोचते हैं कि ये कम से कम चुप तो बैठा रहेगा, नहीं तो ये तार की तरफ भागता रहता है कि इधर से ये निकाला वो निकाला। तो ऐसे करके बच्चे ना तो थोड़ा प्रेस वगैरह से दूर रहते हैं। अगर मोबाइल पकड़ा दो, वैसे मैं ज़्यादा इसको देती नहीं हूँ, बहुत कम मोबाइल देती हूँ। जब भी मैं फ्री होती हूँ तो मैं इसको बिल्कुल नहीं मोबाइल देती हूँ। फिर मैंने इस रेसू के कपड़े प्रेस किए, उसके बाद हस्बैंड के कपड़ों का आ गया नंबर, तो हस्बैंड के कपड़े भी मैं प्रेस करके रख देती हूँ। और आज ना इतने ज़्यादा परेशान हो गए थे क्योंकि कपड़े फोल्ड करने को भी बहुत ज़्यादा हो गए थे और वैसे प्रेस करने को भी बहुत ज़्यादा पड़े हुए थे कपड़े, क्योंकि मैं इनके कपड़े एक साथ प्रेस करके रख देती हूँ। तो इस तरह से ना खुद को भी आराम मिल जाता है, रोज़ रोज़ की टेंशन ख़त्म हो जाती है। जैसे ड्यूटी टाइम ही तुरंत प्रेस करो तो वो चीज़ें मुझे अच्छी नहीं लगती हैं। मैं एक साथ प्रेस करके रखती हूँ, फिर वो आराम से चलते रहते हैं। कुछ दिन तक तो इस तरह से हो जाता है। तो फ्रेंड्स, मैं कर रही हूँ अपने वीडियो का यही एंड। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और अगर छोले भटूरों की रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना। फिर मिलूंगी एक अच्छे से नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.